Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो एग्ज़ाम का काउंटडाउन शुरू हो चुका है, केवीएस पीजीटी की क्लासेस चल रही हैं ये, और इस सीरीज़ का नाम मैं दे रहा हूँ अंतिम प्रहार। जी हाँ, कुछ ही समय बचा हुआ है और ये हमारा एक तरीके का आखिरी वार रहेगा क्वेश्चंस पर, कंसेप्ट पर। तो चलिए देर किस बात की, शुरुआत करते हैं आज के टॉपिक की। ओके, देखिए सबसे पहला सवाल हम आपके सामने लेकर के आ रहे हैं आज। ये है आपका पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान से देखिए। क्वेश्चन कह रहा है कि if x की to the power two x minus two to the power x cot y minus y equal to zero, तो y डैश वन की वैल्यू क्या होगी। ये आपके पास फंक्शन दिया गया है और आपको कह रहा है कि आपको बताना है कि y डैश वन की वैल्यू क्या होगी। ओके <clears throat> तो सबसे पहले गिवन फंक्शन है x की power two x minus two x to the power x cot y minus one equal to zero. क्या करेंगे, सबसे पहले टू की पावर टू एक्स की पावर x cot y को इधर लेकर के आएंगे और x की power two x minus one upon x to the power x equal to बन गया टू कॉट वाई। X की पावर x को डिवाइड करने पर ये बन गया है x की पावर x माइनस x की power x equals to two cot y. अब x की पार्टी अलग दिख रही है और y की पार्टी अलग दिख रही है। अब मैं इसको यदि डिफ्रेंशिएट कर देता हूं तो मुझे बेहतर लगेगा। ओके, ये देखिए, ये मेरे पास फंक्शन था, इसको डिफ्रेंशिएट कर दिया मैंने x के रिस्पेक्ट में। तो देखिए x की पावर x का तो लगभग याद हो जाता है डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, x की power x one plus log x, और x की पावर माइनस एक्स का ये मैंने डिफ्रेंशिएट कर दिया log y equal to minus x log x, one upon y d by d x equal to minus common है, first function into second plus second into first. तो इस तरीके से आ गया माइनस एक्स की power x one plus log x. तो इसी बात पर याद रख लीजिए कि अगर आपके पास में d by d x of minus x की पावर एक्स का डिफ्रेंशिएशन आएगा तो कितना आ जाएगा, आहा क्या आ जाएगा, माइनस एक्स की power x one plus log x. शायद मैंने इंटीग्रेशन कहीं पर बोल दिया है तो माफ कर दीजिएगा। चलिए क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा, equal to minus of two cosec square y d by d x. X की पावर x कॉमन ले लिया, नहीं नहीं one plus log x common ले लिया दोनों से, तो x की पावर x प्लस x की power minus x equal to minus two cosec square y d by d x. तो d by d x equal to one plus log x, x की पावर x प्लस x की power minus x upon minus two cosec square y. ठीक है भाई, ये आ चुका है हमारा d by by d x. But सुनिए, अब हमें कह रहा है कि आपको जो वैल्यू निकालनी है, कब निकालनी है, स्पेशल केस है इस क्वेश्चन में, आपको वैल्यू निकालनी है y डैश वन पर, मतलब जब x इक्वल टू वन है। तो आइए देखते हैं, हमको y की वैल्यू निकालनी है जब x इक्वल टू वन है। तो देखिए फलन में हमारे पास क्या प्रॉब्लम है, फलन में हमारे पास x के साथ साथ y भी आ रहा है। तो पहले हमें x इक्वल टू वन पर y निकालना पड़ेगा। तो ये फंक्शन था हमारे पास ओरिजिनल, मैंने x इक्वल टू वन डाल दिया तो ये देखिए ये हो गया वन, ये भी हो गया two cot y, sorry two cot y और माइनस का वन इक्वल टू जीरो, बिल्कुल सही है। तो यहाँ से वन से वन कैंसिल हो गया तो cot y equal to zero by two, यानी कॉट वाई की वैल्यू भी कितनी आ चुकी है, जीरो। मतलब x इक्वल टू वन तो है, साथ में y इक्वल टू कितना पुट करना पड़ेगा, जीरो पुट करना पड़ेगा। तो आ जाइए पुट करते हैं। x इक्वल टू वन पर डिफरेंशिएशन जो आया हमारे पास कितना आया, one plus log x, x की पावर x प्लस x की power minus x minus two cot square y. तो वन Plus log one, okay, one plus log one हो जाएगा, एक्स की वैल्यू वन, ये भी वन, ये भी वन की पावर माइनस वन, खैर वन की पावर माइनस वन वन ही होता है, और माइनस टू। अब देखिए कॉसेक वाई हमारे पास कितना आया है, वाई हमारे पास कितना आया है, जीरो आया है। ओके, वाई हमारे पास कितना आया है, जीरो आया है। ओके, देखिए यहाँ से कॉसेक जीरो जो होता है <clears throat> वो कितना होता है, इन्फिनिटी होता है, तो आपके क्वेश्चन के जो ऑप्शंस मिलने बंद हो जाते हैं। Okay, cosec zero, cosec zero, sine zero zero, sine zero zero होता है, तो कॉसेक जीरो में वाई की गड़बड़ी हो जाएगी। तो एक काम करिए, यहाँ से क्या करिए, हम जानते हैं कॉसेक वाई को हम लिख सकते हैं cosec theta is equal to one plus cot square y. ये कॉसेक के टर्म्स में है ना, बट हमारे पास कॉट के टर्म्स में देखिए वैल्यू हमको मिल रही है। ओके, कॉट के टर्म्स में हमारे पास वैल्यू कितनी मिल रही है, जीरो। ओ हो हो, wait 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 भाई, हमारी y की वैल्यू जीरो आई है ना, कॉट कॉसेक वाई की, सॉरी कॉट वाई की वैल्यू जीरो आई है ना, y की वैल्यू जीरो थोड़ा ना आई है। यस, इसलिए यहाँ पे गलती हो गई है ना, इसलिए यहाँ पर ये मिस्टेक हो गई है। तो cot y equal to zero यहाँ पर आ गया है। तो एक तरीका और है, अगर cot y equal to zero है तो मतलब y equal to कितना हो गया, पाई बाई टू। तो आप डायरेक्टली यहाँ पर cosec pi by two put कर सकते हैं, जो कि कितना होता है, वन होता है। तो माइनस टू वन या माइनस टू हो जाएगा, तो ऊपर भी क्या है, ऊपर भी है <clears throat> ऊपर भी है टू और नीचे है माइनस टू, तो आंसर कितना आ जाएगा, माइनस का वन। अदरवाइज आपने कॉट में कन्वर्ट कर लिया है तो कॉट में कन्वर्ट करने से भी तो भी आंसर आ जाएगा। तो इस तरीके से ये सोल्यूशन बन गया है ना, मजेदार, डन। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है पाई बाई फोर से लेके three pi by four x plus x upon one plus sine x d x. क्या करेंगे, प्रॉपर्टी लगा दीजिए a plus b minus x वाली। तो यह प्रॉपर्टी लगने के बाद फंक्शन इसमें बन गया है। वन और टू को ऐड कर दीजिए, तो वन और टू को ऐड करने के बाद फंक्शन क्या आ गया हमारे पास, पाई कांस्टेंट बाहर आ गया, वन प्लस साइन एक्स ये आ गया हमारे पास फंक्शन। सॉल्व करने के लिए वन माइनस साइन एक्स का ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, तो one minus sine sine x ऊपर हो गया, नीचे बन गया कॉस स्क्वायर एक्स। ब्रेक करने पर sec square x minus sec x tan x, जिसका इंटीग्रेशन कितना आता है tan x minus sec x. Limit लगा दीजिए tan pi by three pi by four minus sec three pi by four minus tan pi by four minus sec pi by four, और बाहर बैठा हुआ इंतजार कर रहा है पाई बाई टू। चलिए तो सॉल्व कर देंगे। सबसे पहले upper limit tan three pi by four, देखिए तो tan three pi by four minus tan pi by four होता है, और sec three pi by four होता है minus sec pi by four, minus minus plus हो गया, ओके, और ये minus tan pi by four है, ये सेक पाई बाई फोर है, दो बार सेक पाई बाई फोर हो गया टू सेक पाई बाई फोर यानी टू रूट टू, और to bar tan pi by four हो गया कितना, माइनस टू। सॉल्व करने पर ये आंसर आ रहा है जो कि ऑप्शन से मैच कर रहा है। Okay, so this is done. देखिए अगला क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन है, अगले क्वेश्चन को देखिए और आराम से करिए मेरे साथ सॉल्व। तो कह रहा है अगर y is the function of x and this is equal to function, ये आपके पास एक पूरी सी बड़ी सी फंक्शन दी गई है two plus sine x upon y plus one d by d x equal to minus cos x. तो आपको कह रहा है कि y of pi by two निकालिए। तो सीधी बात है भाई, डिफरेंशियल इक्वेशन को हमें सॉल्व करना पड़ेगा। तो two plus sine x upon y plus one d by d x equal to minus cos x है, वाई वाली पार्टी वाई के साथ, एक्स वाली पार्टी एक्स के साथ, नीचे दुकान ऊपर पकवान। ओके, ये देखिए यहाँ पर नीचे वाले को टी ले लेंगे तो ऊपर डी टी बन जाएगा, तो क्या हो जाएगा लॉग वन प्लस वाई, और यहाँ पर भी कुछ ऐसे ही हो रहा है तो log two sine two plus sine x बन जाएगा, है ना। चलो चलो चलो, बड़े बहुत बढ़िया। और माइनस तो पहले का जिंदाबाद रहेगा ही, प्लस सी।
हल करने के बाद log y plus one equal to log of c upon two plus sine x. देखिए यहाँ पर अब कह रहा है क्वेश्चन में क्या कह रहा है, स्पेशल कंडीशन दी गई है कि y zero equal to one, मतलब x की जीरो पर y की वैल्यू वन है तो y की वैल्यू वन रख दीजिए और x की वैल्यू जीरो, तो y one रखने पर log टू और log c upon two, तो c upon two equal to two, तो c की वैल्यू कितनी आ गई है फोर। अब वैल्यू पुट कर दीजिए यहाँ से, देखिए इक्वेशन से, तो लॉग से लॉग एलिमिनेट करने के बाद बचेगा y equals to four upon two plus sine x, ठीक है ना। और हमसे ये वैल्यू पूछी गई थी कहाँ पर, पाई बाई टू पर, तो साइन पाई बाई टू कितना होता है, वन होता है, तो y plus one equal to four upon three हो जाएगा और y equal to four upon three minus one that is equal to one by three, जो कि ऑप्शन से मैच कर रहा है। It is the correct option, so this is done. चलिए अगला क्वेश्चन बहुत बेहतरीन है दोस्तों, देखिए limit x tends to zero hundred tan x upon x और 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 hundred x upon tan x. तो सबसे पहले आपको यहाँ पे समझना पड़ेगा कि टेन एक्स अपॉन एक्स जो होता है क्या होता है। ओके देखिए टेन एक्स अपॉन एक्स, यहाँ पर आप वैल्यू रख रहे हैं, यहाँ ये टेन एक्स है, okay tan x upon x है तो टेन एक्स की एक्सपेंशन ये है और <clears throat> यहाँ पर एक्स रख दिया है, तो कॉमन लेके एक्स से एक्स कैंसिल कर देंगे तो कुछ इस तरीके की स्ट्रक्चर बन जाएगी। तो साफ दिख रहा है कि भाई यहाँ पे वन है और ये कुछ ऐड होता जा रहा है। ओके तो यहाँ पे साफ दिख रहा है कि टेन एक्स की वैल्यू जो होती है, टेन एक्स अपॉन एक्स जो होता है वन से बड़ा होता है। यदि आप इसको रेसिप्रोकल कर देंगे तो एक्स अपॉन टेन एक्स क्या आ जाएगा, वन से छोटा आ जाएगा, है ना मजे की बात। चलिए अब लगा देते हैं लिमिट दोस्तों, तो tan x upon x hundred times, तो भाई वन से बड़ा है और वन से कितना बड़ा, वन से लेकर के टू के बीच में ही होगा, इतना ज़्यादा बड़ा नहीं कि बहुत बड़ा हो जाए। तो इसका अगर आप ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन करेंगे तो वन पॉइंट समथिंग को यदि हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो हंड्रेड पॉइंट समथिंग, जिसका ग्रेटेस्ट इंटीजर कहां पर आएगा, हंड्रेड पर आएगा। और x upon टेन एक्स जो होता है वो कितना होता है, वन से छोटा होता है। और अगर आप वन से छोटे को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, हंड्रेड से छोटा आ जाएगा और हंड्रेड से कम कहां पर टूटेगा, नाइन्टी नाइन पे। So total answer hundred plus ninety nine equals to कितना हो गया भाई, one ninety nine. So it is done guys, ये भी हो गया। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। मतलब ये क्वेश्चन तो आपके दिमाग के पुर्जों को हिला देगा, इतना जबरदस्त क्वेश्चन है। देखिए if x to the power two into y to the power three equal to six. Okay, जब ये क्वेश्चन मेरे सामने आया ना तो पहले तो मेरे को दस पंद्रह मिनट तो सोचने में लग गया यार स्टार्ट कहाँ से करूँ, कुछ पता ही नहीं पड़ रहा था। तो इस क्वेश्चन की फिर ट्रिक बनाई है मैंने। देखिए ये दो है, मतलब इसको दो हिस्सों में तोड़ना है, और ये थ्री है, मतलब इसको तीन हिस्सों में तोड़ना है। ओके, और कहाँ से देख करके, इसको देख करके आपको मिनिमम वैल्यू निकालनी है three x plus four y की। तो थ्री एक्स को दो हिस्सों में तोड़ दो, तो थ्री एक्स को दो हिस्सों में तोड़ा क्योंकि एक्स जिसके पास उसकी दो पावर है, तो थ्री एक्स को दो हिस्सों में तोड़ा तो three x by two plus three x by two और फोर वाई को तीन हिस्सों में तोड़ दो क्योंकि वाई इसके पास है, तो four by three, four by three और फोर बाई बाई थ्री। अब देखिए लगा दीजिए प्रॉपर्टी, इन सब डेटास का जो ए एम होगा वो हमेशा जी एम से क्या होता है, ज़्यादा होता है, मतलब A M is greater than G M. तो इन पांचों डेटा का arithmetic mean is greater than पांचों में डेटा का ज्योमेट्रिक मीन, तो सबको ऐड कर दिया, ऐड कर दिया, ऐड कर दिया। ऐड करने पर three x by two plus three x by two कितना हो गया भाई, थ्री एक्स, और four by by three, four by three, four by three, ये देखिए ये ऐसा बन गया। ओके, डायरेक्टली आप सोच नहीं सकते हो कि मैं इसको ए एम जी एम से रिलेट कर पाता। इस five times greater than five times सभी का मल्टीप्लाई आपने कर दिया, तो सबका मल्टीप्लाई करने पर थ्री से थ्री कैंसिल, थ्री से थ्री कैंसिल, फोर से टू टू जा फोर कैंसिल, ऊपर कितना बच गया फोर फोर जा सिक्सटीन, नीचे बच गया थ्री, और एक्स स्क्वायर वाई का क्यूब जिसकी वैल्यू दी है थ्री सिक्स, यहाँ पे पुट कर देंगे whole to the power one by five. Okay, तो क्या बन जाएगा भाई साहब, यही सॉल्व कर दूं मैं, ओके कर देता हूं भाई। Three x plus four y greater than equal to five, यहाँ पे है सिक्सटीन बाई थ्री, और एक्स स्क्वायर वाई क्यूब कितना है सिक्स है, तो काट दो भाई साहब, दो बच गया। ओके, दो गुणे सोलह बत्तीस, ओके कुछ हो गया, <clears throat> अरे भाई पावर वन बाई फाइव भी तो लगी है, यस, तो कितना हो गया अपने पास में टू इंटू सिक्सटीन हो गया थर्टी टू, थर्टी टू की पावर वन बाई फाइव कितना होता है टू, और टू का मल्टीप्लाई फाइव से हो जाएगा, मतलब कितना आ जाएगा टेन, मतलब इस एक्सप्रेशन की जो मिनिमम वैल्यू आ रही है वो कितनी आ रही है टेन। ये देखिए यहाँ मैंने पूरा इसको सॉल्व कर रखा है। तो लॉजिक क्या है भाई साहब, लॉजिक ये है कि जैसे आपके पास एक्सप्रेशन दिया है कि three x plus four y, अगले पेज में करा दूं भाई, नहीं कचड़ा हो जाएगा। तो आपके पास अगर एक्सप्रेशन दिया गया है three x plus four y और जो वैल्यू आपको मांगी जा रही है उसमें जो गिवन वैल्यू है एक्स स्क्वायर वाई की पावर थ्री दी है, तो इसको दो हिस्सों में काट दो। क्यों, इसको देख करके इसके दो हिस्से तोड़ दो, तो थ्री एक्स बाई टू और plus three x by two, और इसको देख करके इसके तीन हिस्से तोड़ दो, तो four y by three plus four y by three और plus four y by three, ये तीन हिस्से इसको देख करके तोड़ दो। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन आपका सॉल्व होता चला जाएगा। कहो मजा आ गया ना, डन। चलिए अगला क्वेश्चन है भाई अर्थमेटिको ज्योमेट्रिको प्रोग्रेशन का। अर्थमेटिको ज्योमेट्रिको प्रोग्रेशन ये आपके सामने दिया है one plus four x plus seven x square. कैसे पता चला, देखिए इसका जो पहला टर्म है वो क्या है, एपी में है, एक प्लस तीन चार, चार प्लस तीन सात, और बाकी जो दूसरा टर्म इसके साथ में जो चिपका हुआ है वो एक्स एक्स की जीपी में है। कह रहा है कि इसके इन्फानाइट टर्म्स का सम थर्टी फाइव बाई सिक्सटीन है, तो x की वैल्यू फाइंड करो। ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, मेथड ऑफ डिफरेंस लगानी पड़ेगी। तो ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए आप सबसे पहले क्वेश्चन लिख लीजिए, x s equal to s मान लीजिए टोटल सम को one plus four x plus seven x square plus eleven x cube इस तरीके से। अब देखिए s में x का मल्टीप्लाई करके और एक टर्म को थोड़ा आगे शिफ्ट करके डिफरेंस कर दीजिए। तो जैसे आपने डिफरेंस किया तो s one minus x equal to one plus three x plus three x square plus three x cube dot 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 s one minus x equal to one plus three x. अब यहां से लेकर के यहां तक क्या बन रही, जीपी बन रही है, तो जीपी के इनफाइनाइट टर्म्स का सम लगा दीजिए a upon one minus r, तो थ्री एक्स upon one minus x. फिर क्या है भाई, इसको सॉल्व कर लीजिए। वन अपॉन एक्स को नीचे ले आइए, इसको इस तरीके से लिख लीजिए, सॉल्व करते जाइए करते जाइए करते जाइए। One plus two x upon one minus x square और इसकी वैल्यू कितनी दी गई है, thirty five by sixteen. Okay, अब थर्टी फाइव बाई सिक्सटीन आ चुकी है। इसको सॉल्व करेंगे तो एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगा। उसको सॉल्व करना बहुत मुश्किल होगा, तो उसको सॉल्व करने के लिए आप ऑप्शन से मैच कराइए। ऑप्शन से मैच करने पर आपके पास में दो रिजल्ट आ रहे हैं, एक आ रहा है वन अपॉन फाइव और एक आ रहा है नाइनटीन अपॉन सेवन। बट देखिए यहाँ पर आपने इन्फानाइट जीपी का कंसेप्ट लगाया है और इन्फानाइट जीपी की शर्त होती है mod of x is between less than one. Okay, mod of x is less than one, तो x की वैल्यू कौन सी कंसीडर होगी, वन अपॉन फाइव कंसीडर होगी और ये वैल्यू आप नहीं लेंगे। ओके डन, सो ये हो गया आपका AGP in arithmetico geometrico series वाला question. Okay, so it is done. Okay, चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन जो है सीक्वेंस एंड सीरीज से आया है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन का कहना है if A one A two A three, A one A two A three dot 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 up to A N जो टर्म्स हैं are non zero terms of AP. ये सारे के सारे जो हैं ये किसके सीरीज के टर्म्स हैं, ये एपी के टर्म्स हैं, मतलब इनमें एक फिक्स कॉमन डिफरेंस है। तो आपसे वैल्यू पूछी गई है one upon A one into A two plus one upon A two into A three plus one upon A three into A four, इस तरीके से चलते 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 one upon A N into A N minus one का सबका सम पूछा गया है और ऑप्शंस आपको दिए गए हैं। तो ऑप्शंस यहाँ पे मैं इसलिए लिख देता हूँ क्योंकि मैं इसको डायरेक्टली मेथड से नहीं करूँगा, शॉर्ट ट्रिक से करूँगा। तो ऑप्शन दिए गए हैं n minus one upon A one plus A N, दूसरा ऑप्शन दिया गया है आपको n minus one upon A one into A N, तीसरा ऑप्शन दिया गया है आपको n minus one upon A one minus A N और चौथा ऑप्शन आपको दिया गया है A one into A N upon N minus one. तो दोस्तों देखो इस तरीके से करने के लिए इस क्वेश्चन को मैं क्या कर लेता हूँ, मैं यहाँ पर <clears throat> N की जगह, ओके, मैं यहाँ पर एन की जगह कितना पुट कर देता हूँ, देखिए थ्री पुट कर देता हूँ। ओके, एन की जगह मैं थ्री पुट कर देता हूँ, तो मतलब एन की जगह अगर मैं थ्री लेता हूँ तो मेरी सीरीज कहाँ तक जाएगी, A three into A two तक जाएगी, मतलब मेरी सीरीज टोटल यहाँ तक जाएगी। चलिए मैं वैल्यू निकाल लेता हूँ, और मैंने बताया तो नहीं आपको एन इक्वल टू तो थ्री ले लिया है और ए पी के तीन टर्म्स में ले लेता हूँ क्या, वन टू थ्री, तो A equal to one, A one equal to one, A two equal to two and A three equal to three. तो सबसे पहले ऐसा करने के पहले आप ऑप्शन मैच कर लिया करिए कि कोई ऑप्शन आपका रिपीट तो नहीं हो रहा है, क्योंकि अगर आपका ऑप्शन रिपीट हो रहा होगा तो आपको दूसरी वैल्यू आपको माननी पड़ेगी। ए वन इक्वल टू वन, तो देखिए एन माइनस वन कितना आएगा, टू आएगा, यहाँ भी टू आएगा, यहाँ भी टू आएगा और नीचे अपॉन में टू आ जाएगा। ओके, अब A one plus A N पहला और तीसरा, तीन प्लस एक कितना हो गया चार, थ्री इंटू वन कितना हो गया three, okay, one minus three कितना हो गया माइनस का टू, और वन इंटू थ्री कितना हो गया थ्री। चलिए अब देखते हैं ऑप्शन में, तो चारों ऑप्शन मैच नहीं कर रहे हैं तो बड़ी खुशी की बात है, कोई दिक्कत नहीं है। अब वन अपॉन ए वन कितना है, one up two, और plus one upon two into three मतलब वन बाई टू और प्लस वन बाई सिक्स। इससे जो आंसर आएगा, जो मैच कर रहा होगा, वही हमारा आंसर आएगा। तो सिक्स और टू का एलसीएम कितना आएगा भाई? सिक्स और टू का एलसीएम टू आ जाएगा, यहाँ पे थ्री, यहाँ प्लस वन, तो आंसर हो जाएगा four by six, that is equal to कितना? टू बाई थ्री। और टू बाई थ्री हमारा कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है? बी ऑप्शन मैच कर रहा है। तो इस तरीके से आप एपी का कोई भी एन वाला क्वेश्चन है ना, तो उड़ा के रख दोगे, धुआं धुआं कर दोगे भाई साहब। डन। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन भी शॉर्ट ट्रिक से करेंगे, तभी तो मजा है ना, शॉर्ट ट्रिक ही तो सीखने आए हम लोग यहाँ पे। तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है if A B C are in A P, okay, A B C किसमें है भाई साहब? ए पी में है, okay, and X Y Z, X Y Z are in कितने में है? जी पी में है, ओके। तो आपको बताना है एक्स वाई जेड आपकी जी पी में है, तो आपको बताना है एक्स की power B minus C, Y की पावर सी माइनस ए और जेड की पावर ए माइनस बी की वैल्यू क्या होगी। ऑप्शन दिए हैं zero one two minus one. तो एक काम करो, A B C A P में ले लो, तो ए बी सी क्या ले लो, वन ले लो, टू ले लो, थ्री ले लो, और जी पी वाले क्या ले लो, वन ले लो, टू ले लो और फोर ले लो, ओके। तो चलो भाई अब इसको बस पुट करते जाओ, क्योंकि ऑप्शन तो सारे अलग अलग है तो चिंता की बात नहीं है। चलो वैल्यू पुट करते जाते हैं। तो x की वैल्यू वन है, b minus सी मतलब कितना हो गया, two minus three minus one, y की वैल्यू कितनी है टू, सी माइनस ए मतलब थ्री माइनस वन का मतलब हो गया टू, और z की वैल्यू कितनी है फोर, और a minus B यानी कि वन माइनस टू मतलब कितना हो गया माइनस वन, ओके। तो देखो भाई वन अपॉन वन हो जाएगा और ये हो जाएगा टू का पावर फोर और ये हो जाएगा वन अपॉन फोर। लो खेल खत्म, पैसा हजम, आंसर कितना आ चुका है वन, जो कि ऑप्शन नंबर बी है। तो इस तरीके से आप चुटकी बजाते हुए भी आप बड़े बड़े खतरनाक खतरनाक क्वेश्चनों को कर सकते हैं, ओके। आइए चलिए देखते हैं कुछ और क्वेश्चन। तो हो जाए भाई अगला क्वेश्चन इसी बात पे। भाई क्या कह रहा है, देखिए केवीएस में पूछा गया क्वेश्चन खतरनाक सा, क्या कह रहा है, A B C are in A P. एक क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं, इसमें कह रहा भाई साहब ए बी सी जो है वो ए पी में है, ए बी सी किस में है, ए पी में है। तो आपको बताना है कि थ्री की पावर ए, थ्री की पावर बी और थ्री की पावर सी किसमें होंगे। चलो भाई तो बता देते हैं। तो एक काम करते हैं हम, A B C A P में है तो ए वन इधर टू इधर थ्री, तो थ्री की पावर वन बन गया, थ्री की पावर टू बन गया और थ्री की पावर थ्री बन गया। लो भाई ये कोई कहने की बात है, अरे A B C A P में होंगे, ओके, तो थ्री की पावर ए, थ्री की पावर बी और थ्री की पावर सी ये किस में होंगे, जीपी में दिख रहे हैं साफ साफ, ओके। तो यदि ये पावर में है तो ये किस में होंगे, ये जीपी में होंगे। चलो डन। <coughs> चलिए अगला एक और छोटा सा क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर कह रहा है कि ए बी सी अगर जीपी में है, ए बी सी किसमें है, जीपी में है, तो आपको बताना है कि भाई लॉग ए, लॉग बी और लॉग सी किसमें होंगे। तो ले लीजिए A B C G P में टू फोर एट ले लीजिए ए बी सी के, तो लॉग टू, लॉग फोर और लॉग एट ले लीजिए। तो आपको पता है लॉग की प्रॉपर्टी से मैं लॉग फोर को लिख सकता हूँ लॉग ऑफ टू की पावर टू, और लॉग एट को लिख सकता हूँ लॉग ऑफ टू की पावर थ्री, और ये तो लॉग टू है ही है, तो ये बन गया लॉग टू, ये बन गया टू लॉग टू और ये बन गया थ्री लॉग टू। तो साफ दिख रहा है कि ये किस में आ रहे हैं, ये भी एपी में आ रहे हैं। मतलब ए बी सी अगर जीपी में होंगे तो उनके लॉगरिदम किस में होंगे, उनके लॉगरिदम एपी में होंगे। बन गया ना कंसेप्ट। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद का मतलब क्लास खत्म नहीं है, जारी रहेगी। तो अगर आपको इसी तरीके की और शॉर्ट ट्रिक चाहिए और मज़ेदार क्लासेस चाहिए हैं तो जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।